Australia vs India पांचवा मैच वर्ल्ड कप का, क्या ऑस्ट्रेलिया इंडिया को इजीली हराने वाली है? इंडिया और ये सीरीज की तरह ऑस्ट्रेलिया को एक बार फिर से हार का स्वाद चखाने वाली है? क्या चेन्नई की ये पिच करने वाली है कुछ कमाल, या चेन्नई की इस गर्मी में ऑस्ट्रेलिया का हो जाएगा बुरा हाल? क्या रहेगी प्लेइंग 11 और कौन सा प्लेयर ड्रीम 11 में आपको जिताने वाला है करोड़ों? इन सब बातों पर करें चर्चा इस वीडियो में, तो जल्दी से वीडियो शुरू कर लेते हैं। Back to my channel दोस्तों, जल्दी से बात करेंगे India vs Australia के इस महामुकाबले की। जी हाँ, जिसका इंतजार मुझे, आपको और जितने भी हम जैसे क्रिकेट प्रेमियों सबको था। जी हाँ, तो वो मैच और वो दिन आ चुका है जहां पर India vs Australia world cup में आमने सामने होने वाली है। जहां वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया हमेशा से ही एक अलग टीम उतरती है, जैसे कि बायलैटरल सीरीज में हमने देखा, बायलैटरल सीरीज में इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को बहुत ईजिली हरा दिया। लग ही नहीं रहा था कि ये ऑस्ट्रेलिया माइटी ऑस्ट्रेलिया है जो थोड़ी सी भी टक्कर देने में कामयाब होगी। एक तरफा धाराशाही हो गई थी और वो सीरीज इंडिया ने अपने नाम करी थी। उस सीरीज का जोश इंडिया बिल्कुल अपने साथ लेके जाएगा, पर ऑस्ट्रेलिया उस सीरीज को भुला चुका होगा और एक आईसीसी टूर्नामेंट में हर बार की तरह वो इस बार भी बहुत ही भयंकर तरीके से उतरने वाला है, तो उससे थोड़ा इंडिया को बच के रहना होगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि ये मैच चेन्नई के इस बेहतरीन ग्राउंड में होने वाला है और चेन्नई का नाम सुनते ही सबसे पहले जो ध्यान में आता है वो ये आता है कि भैया चेन्नई की में बात हो रही है तो भैया सबसे पहले यहाँ पे होगी बहुत ज़्यादा गर्मी। गर्मी मतलब बहुत ही भयंकर वाली गर्मी, और इस गर्मी के बीच में 50-50 ओवर का ये मैच खेलना बहुत ही बड़ी महाभारत है। और इस गर्मी पे जो भी टीम जल्दी काबू वालेगी वो इस मैच पे भी काबू बना सकती है। पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस पिच की। चेन्नई की ये पिच दोस्तों हमेशा से ही रन बरसाती रही है और कल भी उम्मीद करेंगे कि यहाँ पर रन बरसाए जाएंगे और एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलने वाला है दोस्तों। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं इस दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की। तो दोस्तों जहां इंडिया की तरफ सबसे पहले जो न्यूज़ आई थी वो ये आई थी कि भैया शुभमन गिल थोड़े डेंगू पॉजिटिव हो चुके हैं और उनका खेलना बहुत मुश्किल है और अभी भी कोई अच्छी खबर आई नहीं है जब तक ये वीडियो बन रही है, और जब तक आप ये वीडियो देखोगे तब तक शुभमन गिल के बारे में कोई भी अच्छी खबर आई नहीं है। अब कल मैच से पहले क्या होता है ये तो कल ही पता चलेगा। अगर शुभमन गिल नहीं खेलते तो ईशान किशन को मौका मिलने वाला है। वही मौका ऐसा भी हो सकता है कि केएल राहुल क्या पता रोहित शर्मा के साथ ओपन करें और फिर सूर्य कुमार यादव को नीचे मौका मिल सकता है। तो क्या कुछ होने वाला है ये तो दोस्तों समय बताएगा, पर जो अभी 90% चांसेस है वो ये है कि ईशान किशन रोहित शर्मा के साथ ओपन करने वाले हैं और तीसरे नंबर पे आप सबके चहीते और हमारे चहीते विराट कोहली दिखने वाले हैं। वहीं चौथे नंबर पे श्रेयस अय्यर और पांचवें नंबर पे केएल राहुल और छठे पे हार्दिक पांड्या और सातवें पे रविंद्र जडेजा। अश्विन यहाँ पर खेल सकते हैं क्योंकि इस चेन्नई की पिच में घुमाव हो सकता है और अश्विन चेन्नई में बहुत खेले हैं अगर सीएसके की बात करें। वहीं 9वें नंबर पे आपको बुमराह और 10वें पे सिराज देखेंगे और ठाकुर को भी जगह मिल सकती है क्योंकि बैटिंग पिच है तो ज़्यादा पेसर यहाँ पे खेलेंगे नहीं, तो और तीसरा जो पेसर होगा वो हार्दिक पांड्या होगा अगर जरूरत पड़ती है, चौथा माफ कीजिएगा। वही दोस्तों बात कर लेते हैं वहीं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 सिंपल है दोस्तों, जहां शॉन मार्श डेविड वार्नर के साथ ओपन करते हुए दिखेंगे, वहीं स्टीव स्मिथ, लमसेन और यहाँ पर आपको एलेक्स कैरी दिखेंगे नीचे, वहीं पर ग्लेन मैक्सवेल और स्टोइनिस भी दिख सकते हैं। वहीं पर ग्रीन और स्टोइनिस के बीच में थोड़ी सी जंग चल सकती है कौन सा खेलेगा, क्योंकि ऑलराउंडर से भरी ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुत ही तगड़ी है, बहुत सारे ऑप्शन इनके पास है। वहीं तेज गेंदबाजी की अगर बात करें तो पैट कमिंस, मिचेल स्टार्क और हेजलवुड, ये तीनों की जोड़ी ही आपको दिखने वाली है। वहीं स्पिन में एडम जंपा दिखेंगे और उनका साथ निभाएंगे ग्लेन मैक्सवेल, और जरूरत पड़ती है तो या एस्टन एगर को मौका मिलेगा, पर मुझे लगता नहीं है कि उनकी जगह बनने वाली है। तो दूसरा स्पिनर जो होंगे ऑस्ट्रेलिया के वो होंगे मैक्सवेल, क्योंकि लास्ट ओडीआई में उन्होंने जबरदस्त गेंदबाजी करी थी तो वही होंगे। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं अब इस मैच के रिजल्ट की। तो दोस्तों मुझे लगता है कि कल चेन्नई में जो भी टीम टॉस जीतेगी वो चेस करना चाहेगी, और जो भी टीम चेस करेगी उसके बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो कल जीते, क्योंकि इंडिया में ये मैच है और ड्यू भी आ सकती है हल्की फुल्की, तो चेस करना बहुत ईजी होगा। जो भी टीम चेस करेगी उसके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। वहीं दोस्तों कल के मैच में मुझे जो फेवरेट लग रही है, मुझे तो चेस वाली ही लग रही है, पर मेरी जो फेवरेट होगी वो होगी कल ऑस्ट्रेलिया, और मुझे लगता है कल ऑस्ट्रेलिया जीतने वाली है। आप भी कमेंट करके जरूर आपको क्या लगता है दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।